अलो टेटर्स वेलकम तो एलाजब्लू मैं हूँ तीपेन गुगोई और आप जहम बात करेंगे कुरूड ओयल देखेंगे कहां पर एंटी कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं कुरूड ओयल डेली में अभी भी 200 के नीचे में हैं आप देख सकते हैं यह कुरूड ओयल अभी 200 बार की निचे में हैं मतलब आभी भी यह कुरूड और को ब्रेकट नहीं क्या लेकिन फोर और में देखे तो यह अब ब्रेक आउट कर दिया राइक लेकिन अब भी यहां से प्राइचेक्शन मेथोद्द से यह हायर हाय बना नहीं पा रहा है तो यहां से मुझे लगता है आज यह जो रेजिस्ट फोटिंग लाइन था इसको ब्रेक आउट किया हुआ है तो इसमें हमें एक सपोर्ट लाइन मिल अब बना के रखा है तो इसलिए हम देखेंगे अब ही 15 मिनित में कहां पर एंटी कर सकते है तो 15 मिनुट एंटी करने के लिए हमें देखना पड़ेगा यहां से अभी देख सकता है दो बात हो रहा है। एक डेली में अभी भी 200 मोविंग अबरेस की नीचे में है, फोड ऑवर में उपढ़ में है और 15 मिनिट में 200 मोविंग अबरेससे बांस हो रहा है। यहां पर देख सकते हैं 200 चे बाउंस हो रहा है, मार्केट बाउंस हो रहा है, तो मुझे लगता है अगर यह प्राइस कॉंटिन्यू किया, तो अगर 3950 का नीचे आ गया, तो आप सेल जा सकता है to next target, 3880 का आसपास, जो यह 4 आवर में 200 और 150 एक्सपोनेंचिल मोभी है वाड़ अगर मार्केट उपर गया, तो अगर 200 की आसपास आया तो आप फिर सेल कर सकता है, यहां से फिर से बाउंस हो सकता है, तो previous market behavior को देखके, यहां से हम, अगर मिला 200 का आसपास, तो प्राइस रहेगा 4000 आसपास, यहां से हम सेल करेंगे, और SL उसका थोड़ा उपर रखेंगे और ने की आसपास, यहां से बाइस प्राइस बाइस perché आसपासं का आसपास, बाइसका इ की आसखास तмотр हैं अगर 10,597 का आसपास, तो आपे हम इंच सेल कॉस्ट कैसे है, यहां सेल क्या है,